Hello dear students, welcome in my YouTube channel. आप सभी का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं। तो अपडेट ये है कि यदि आपने Hindustan Aeronautics Limited aviation division Korwa में यहां पर apprenticeship के लिए अप्लाई किया था तो उसकी पहली Merit list आ चुकी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कितने स्टूडेंट्स और कौन-कौन से स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया गया है, जिनका नाम आ गया है वो अपना वेरिफिकेशन किस डेट को कराएंगे, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स उनको लेकर जाना पड़ेगा। तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, कंप्लीट जानकारी आपको वीडियो में बताई गई है। तो चलिए गाइस देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में। तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में बात करें तो यहाँ पर 21 स्टूडेंट्स को यहाँ पर सेलेक्ट किया गया है। अब अपना स्टूडेंट्स नाम देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर नाम हो गया मोहम्मद कमी, आ, कलीम हो गया, अनिकेत गौर हो गया, नीरज सिंह हो गए, सुमित प्रजापति, अतुल कुमार, ये आपके फादर्स का नाम है, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और ये आपका जो है एन ए टी एस जो आपका वहाँ पर वेरिफिकेशन नंबर मिला था एम एच आर डी पर, ये आपका है, तो आप यहाँ से भी मैच कर सकते हैं। ठीक है, ये आपके कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर बच्चे हैं, आप अपना नाम इसमें भी चेक कर सकते हैं। फिलहाल इसकी पीडीएफ अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप वहाँ से जाकर भी चेक कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। यदि आपने सी एस और आई टी से यहाँ पर अप्लाई किया था तो टोटल यहाँ पर 11 स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया गया है। नाम आप देख सकते हैं, दिव्या सिंह हो गए और अमिता शुक्ला, आरती सिंह, ये जितने भी स्टूडेंट्स हैं 11 स्टूडेंट्स को यहाँ पर सेलेक्ट किया गया है। ये इनके फादर्स का नाम है, आप यहाँ से मैच कर लीजिएगा। और ये आपका, अ, एम एच आर डी नंबर है, तो आप यहाँ से भी मैच कर लीजिएगा। तो टोटल सी एस और आई टी में 11 स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट बात करें M O M and S P, यदि आपने इस ब्रांच से अप्लाई किया था तो टोटल 5 स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया गया है। नाम देख सकते हैं, संदीप, दिलीप, प्रदीप, दीक्षा एंड नागेंद्र कुमार। ठीक है, तो यहाँ पर इनके फादर्स का नाम है, ये आपका एम एच आर डी नंबर है, तो यहाँ से मैच ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आपका मैकेनिकल और सिविल की बात करें तो मैकेनिकल में यहाँ पर 3 स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया गया है, आप नाम देख सकते हैं। और बात करें आपकी सिविल इंजीनियरिंग में तो एक स्टूडेंट्स को यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग में सेलेक्ट किया गया है। अब बात करते हैं कि आपका वेरिफिकेशन, अ, कब होगा डॉक्यूमेंट्स का, तो यहाँ पर डेट दी गई है 22 से 29 तारीख के बीच आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा। मंडे टू फ्राइडे आपकी टाइमिंग बताई गई है 9 से, अ, शाम के 4 बजे तक, और सैटरडे में आप जाएंगे तो 9 से आपको 11:30 बजे तक ही आपका वेरिफिकेशन होगा। ठीक है, संडे को आपकी हॉलीडे होती है तो संडे को आपका किसी भी प्रकार का वेरिफिकेशन नहीं किया जाएगा। यहाँ पर आपका बताया गया है कि आपको क्या-क्या लेकर आना है।
आपको यहाँ पर बताया गया the pro the provisional selected candidate are requested to report on Technical Training Institute HAL Aviation Division Korwa Amethi for verification of original documents with self assisted copy of the following documents. आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना पड़ेगा और वहाँ पर उसकी एक एक कॉपी भी सभी डॉक्यूमेंट्स की लेकर जानी पड़ेगी। तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं आप यहाँ से देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको देखिए जो डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना पड़ेगा वो ये है, आपको कॉपी ऑफ एप्लीकेशन जो आपने एक्सेल फाइल भेजी थी उसकी आप एक कॉपी निकलवा लीजिएगा। एम एच आर डी जो आपने नम, जो आपका एम एच आर डी प्रोफाइल है उसका एक कॉपी निकलवा लीजिएगा। हाई स्कूल की मार्कशीट लगेगी, इंटरमीडिएट की मार्कशीट लगेगी यदि आपके पास एप्लीकेबल है तो। डिप्लोमा मार्कशीट लगेगी आपके पास, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। पीएच कैंडिडेट हैं तो आपका लास्ट सिक्स मंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपका एच आर सर्टिफिकेट प्रोफार्मा है तो उसको भी आपको यहाँ पर फॉर एच एल वर्ड ओनली अगर है तो आपको लेकर जाना पड़ेगा। ई वी एस सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप उसको भी ले जाइएगा, लेकिन ये क्या है 2022 और 23 के लिए इशू हुआ तभी वहाँ पर मान्य होगा। साथ ही आपको आधार कार्ड और एक लिस्ट प्रो हाँ पासपोर्ट साइज़ कलर आपको यहाँ पर फोटोग्राफ अपना लेकर जाना पड़ेगा। और गाइस एक बात इंपॉर्टेंट ये है कि आपको जो है वेरिफिकेशन के साथ साथ आपको जो है पुलिस वेरिफिकेशन भी कराना अनिवार्य बताया गया है। उसके सिवा उसके बिना आपका वहाँ पर वेरिफिकेशन जो है नहीं किया जाएगा, तो आप पुलिस वेरिफिकेशन भी करा सकते हैं, करा लीजिएगा, सकते नहीं है, ये आपका अनिवार्य है। तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन भी कराना पड़ेगा। यदि आप जो है टाइम पर नहीं पहुंच पाते हैं तो आपका वहां पर कैंसल्ड कर दिया जाएगा। तो आप यदि आपका नाम आया है तो आप विद इन टाइम और अपना सभी डॉक्यूमेंट्स और पुलिस वेरिफिकेशंस के साथ ज़रूर जाइएगा, ठीक है। और अपना जो है वो आपको एक सभी डॉक्यूमेंट्स की कॉपी ले जानी है, साथ ही आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी ले जाने हैं। तो थैंक यू आप सभी का वीडियो को अंत तक वॉच करने के लिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।